Population Explosion मतलब जनसंख्या में बहुत तेजी से और बहुत जाद बढ़ी हो हरी है तो explosion मतलब जन-संख्यां आप सवत ताइप मतलब बहुत जाद बढ़ी हो रही है इसके क्या क्या रीजन है, क्या cause है, ऐसा क्यों हो रहा है पहली बात तो birth rate बढ रही है , accelerating birth rate birth rate बढ़ेगी तो जन से अब अपने आवे बढ़ेगी दूसरी बहुत important चीज है कि infant जो बच्चे है वो mortality rate उनकी कम हो रही है मतलब बच्चों की death नहीं होती तो यह तो अच्छी बात है ना कि उनकी death नहीं होती क्योंकि हमने medical field में इतनी तरक्की कर लेगी हुँ ना infant की mortality rate कम ह हो गई है बट इससे effect यह हो रहा कि population बढ़ रही है ठीक है थार्ड है increase in life expectancy अब हमना medical field में इतनी तरक्की कर लिए तो जो disease है मों क्यों हो रही है तो लोगों की death उससे भी नहीं हो रही है तो अगर death नहीं हो रही है तो मतलब population बढ़ रही है एक तो birth rate है improvement और दूसरा किसी बिमारी वज़े से लोग जानकी मतलब life सही है क्योंकि हमारी medical field में नहीं नहीं चीज़ को discover हो रही है तो बिमारीयों के इलाज हो रहा है तो मतलब population बढ़ेगी यह cause है population explosion क्यों हो रहा है कि हम तरक्की कर रहे है इसलिए भी हो रहा है high level of illiteracy अब यह एक point है सूचने हो रहा अब भी ऐसा है कि population में contribution जाद ही हो रहा है कि अब जो पड़े लिखे हैं वो तो मितलब population काम ही है और जहां literacy rate low है वह population में ब्रदी जाद हो रही है इसका effect क्या हो रहा है population explosion का क्या effect हो रहा है पहला over population वह तो हो ही रही है दूसरा most important unemployment अब इतने सारे पर जब population बढ़ रही है तो employment का कोई जरिया बढ़ चाहिए है वो जो जरिया create कर रहे हो है उस rate से नहीं हो रहा जिस rate से population बढ़ रही है तो unemployment बढ़ रहा है तीसरा poverty गर भी तो आएगी क्योंकि हमारी wealth है वो कुछ लोगों के पास सिफ जा रही है मतलब एक ऐस survey है और illiteracy अब हर किसी को एजुकेश population है स्विधाओं की कमी है source जोतने नहीं हो रहा रहे है जितने ही population है poor health अब हम यह सब चीज को ठीक करने कोशिश कर रहे है बट अब भी यह चीजी है health में हम बहुत सारी scheme ले किया रहे है पर अब अभी तो है ना economy पे फरक पड़ रहा है और population में तो contribute करी रहे है तो इसका अब पॉपिलेशन ज्यादा हो रही है उसका effect है है कि क्या effect हो दिखा रही है अब population को control कैसे कह जा सकता है development जब development बढ़ेगा तो population अपने आप development होगा चीजे अच्छी होंगी तो population अपने आप में control में आएगी क्योंकि उन चीजों के value समझ में आएगी education अगर हमें देंगे education देंगे तो literacy rate बढ़ेगी तो उन्हें फायदे और नुक्सान सांज में आएगे कि अगर एक बिच्चे को सम्हाल सकते है तो एक ही बिच्चा रखेंगे वह तो education का level हम बढ़ाएंगे तो population का level अपने आप control में जाएगा women empowerment most most important है कि women को empower करो तो वह खुद सम्हाल लेगी चीजों को तो population में भी explosion है वह भी कम होगा मतलब population नहीं बढ़ेगा उस rates अगर women empowerment होगी क्योंकि वह खुद देखेगा उस चीजों केंडल करेगी eradicate poverty poverty कोटाओ क्योंकि जहां गरीबी है वह भी population ज्यादा बढ़ती है अगर गरीबी मिटाओ तो population की जो व्रद्धिक रेटव कम होगी easy and cheap availability of contraceptive of contraceptive को easily अगर available होंगे तो definitely इसमें population की growth में कम ही आएगी प्रवाइड करेंगे अगर हम को इस इंसेंटिव देगे जिसके एक बच्चा है या दो बच्चे है तो मतलब जिसके एक लड़ किये तो मतलब ऐसे चीज़ें करेंगे तो इंसेंटिव उन लोगों को देंगे तो उस चीज़ें उस तरह लोग सोचना सुरू करेंगे उस ताइड लोग बढ़ना सुरू करेंगे लेक्स टैलेजिस लेट वेक्चन अगर में रूल बनाने चीज़ें उन्हें फॉलो करवाना चीज़ें की काम हों कर सकते हैं उसे रोकने के लिए मेडिकल फैसलेटीज प्रवाइड अगर वह हो गया तो फिर तो एक चीज़ें कम होई जाएंगी बट इसमेंट लगेगा टाइम और लास्ट है कि डिलेट मेरीज अब जल्दी जल्दी अगर साधी हो रही है तो फिर वह है कि पॉपलेशन बढ़ने की रेट अपने आप ही होगी